दोस्तों, आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक रिचार्जेबल Trimmer machine repairing के लिए आई है और इस Trimmer machine के अंदर प्रॉब्लम क्या है कि जब इसे हम ऑन करते हैं तो इसके ब्लेड से बहुत तेज आवाज़ आ रही है और दूसरा ये बाल को भी नहीं काट रही है। ये देखिए, मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने इसे ऑन करा तो आप देख सकते हो कि कितनी तेज यहाँ पे ब्लेड से आवाज़ आ रही है। और यहाँ पे देखिए, मैं बाल को आपको काट के दिखाऊं तो यहाँ पे ये बाल वगैरह भी कुछ भी नहीं काट रही है, बिल्कुल भी बाल को भी नहीं काटा। तो इस टाइप की इसके अंदर प्रॉब्लम है फ्रेंड। तो आज की वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि इस प्रॉब्लम को कैसे स्टेप बाय स्टेप चेक करके रिपेयर किया जाता है। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना। तो देखिए फ्रेंड, इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके ब्लेड को खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख लो किस तरीके से ब्लेड को खोला जाता है और कैसे फिर बाद में इसे सेट किया जाता है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग सफाई के लिए इस टाइप की Trimmer के ब्लेड को खोल देते हैं, लेकिन वो ठीक से पैक नहीं कर पाते। तो ये चीज़ भी आपको इसके अंदर सीखने को मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इसको खोलने के लिए ये जो पीछे की तरफ दो पेच लगे हुए हैं, इसे हमें खोलना पड़ेगा। और इन पेच की जो चूड़ी है ना फ्रेंड, वो खत्म हो गई है। देखते हैं ये खुलेगा कि नहीं खुलेगा। इसके लिए मैं ये बड़ा पेचकस यूज कर रहा हूँ, क्योंकि छोटे वाले से तो ये खुलने वाला नहीं है, क्योंकि चूड़ी खत्म हो चुकी है इसकी। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड, बड़ी मुश्किल से यहाँ पे चलो अच्छा हुआ कि इसका ये पेज खुल गया है। और उसके बाद देखिए ये दूसरे साइड का पेज है, इसको भी हम खोलते हैं। छोटे पेचकस से तो ये बिल्कुल भी नहीं खुलता फ्रेंड, ये बड़े पेचकस से खुलेगा। इस तरीके से ये देखिए बिल्कुल टाइट है और यहाँ पे चलो भाई ये पेज भी खुल गया। तो इस तरीके से आपको भी इसके दोनों पेज को खोल लेना है। और उसके बाद देखिए फ्रेंड, जब हम पेज को खोलते हैं तो इसके अंदर देखिए एक तो ये हमारा बड़ा ब्लेड होता है, इसके अंदर देखिए कितने सारे बाल फंसे हुए हैं। और उसके बाद ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा छोटा ब्लेड है और इसके अंदर भी कितने सारे बाल फंसे हुए हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इनकी अच्छे से पहले तो सफाई करनी पड़ेगी। ये देखिए एक एक चीज़ की हमें सफाई करनी है। ये देखिए स्प्रिंग है, स्प्रिंग को भी हम एक बार निकाल लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए ये इसका स्प्रिंग है, इसको हमने निकाल लिया है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, एक चीज़ मुझे साफ-साफ इसके अंदर नज़र आ गई कि यहाँ पे ये जो चीज़ है ना, ये कहीं से टूट गई है। ये देखिए फ्रेंड, और इसी की वजह से यहाँ पे ये आवाज़ कर रहा है। ये देखिए ये यहाँ पे लगा हुआ था। ये एक बार मैं सफाई कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने बिल्कुल बढ़िया तरीके से सारी चीज़ों को साफ कर लिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो Trimmer machine है ना, इसके अंदर देखिए यहाँ पे मैं आपको इसकी मोटर चला के दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए मोटर को मैं चला रहा हूँ तो इसके अंदर आवाज़ नहीं आ रही ज़्यादा। ये आवाज़ किस वजह से आ रही थी, मैंने आपको शुरू में ही दिखाया था कि ये देखिए इतना सा प्लास्टिक का टुकड़ा यहाँ पे टूट के अलग हो गया है। और ये जुड़ा कहाँ पे हुआ था, ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखा दूँ। ये देखिए यहाँ पे ये जुड़ा हुआ था। ये देखिए यहाँ से ये टूट के अलग हो गया है। अब यहाँ पे देखो अगर इसे हम फेविक्विक से चिपकाते हैं चलेगा कि नहीं चलेगा, वैसे तो मुझे मुश्किल लग रहा है। और जैसे कि मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि ये प्रॉब्लम आई किस वजह से होगी, ज़्यादातर जहाँ तक मुझे आइडिया है कि ये Trimmer ज़रूर गिरी होगी और तभी ऐसी प्रॉब्लम आई है। और जिस कस्टमर की ये Trimmer है उन्होंने मुझे बताया तो नहीं कि उनके हाथ से ये Trimmer गिरी है, बस इतना बोला कि भाई इसके अंदर अचानक से आवाज़ आने लगी और वो दे के चले गए। तो यहाँ पे देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो प्लास्टिक का टुकड़ा है ना, ये यहाँ पे कुछ ऐसे लगा हुआ था, तो इसको हम यहाँ पे एक बार फेविक्विक से जोड़ के देख लेते हैं। अगर बात बन जाएगी तो ठीक है, नहीं तो फिर भैया इसकी पूरी ये वाली जो चीज़ है ना, ये अलग से तो मिलती नहीं, ये किसी पुराने trimmer machine के निकाल के हमें लगानी पड़ेगी। अभी तो मेरे पास है भी नहीं फ़िलहाल। तो हम यहाँ पे एक बार इसे ऐसे चिपका लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस प्लास्टिक को मैंने फेविक्विक की मदद से दोबारा से चिपका लिया है और ये बिल्कुल मजबूती के साथ यहाँ पे चिपक गया है। तो चलिए अब दोबारा से हम इस Trimmer machine के अंदर इसके ब्लेड को फिट कर लेते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे भाई ऐसे भी हैं जो कि सफाई करने के लिए अपने Trimmer के ब्लेड को खोल तो देते हैं, लेकिन बाद में वो उसे सही तरीके से फिट नहीं कर पाते, जिसकी वजह से उनकी Trimmer सही से बाल वगैरह नहीं काटती है। तो देख लो कैसे इसके ब्लेड को फिट किया जाता है। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड, यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो साइड वाला इसका ये लॉक है ना, इसको लेना है। अब इसके अंदर देखिए ध्यान क्या रखना है आपको, इस साइड में देखिए यहाँ पे कट दे रखा है और इस साइड में भी कट दे रखा है, लेकिन इस साइड में देखिए होल दे रखा है, जबकि इस साइड में कोई भी होल नहीं है। तो आपको क्या करना है, ये जो इसका फ्रेम है इसके इस साइड में देखिए कटिंग दे रखी है, इस साइड में कोई भी कटिंग नहीं है। तो आपको इस तरीके से यहाँ पे इसके कट के अंदर इसे फंसाना है। देखिए बराबर से आप फंसाओगे तभी ये अंदर जाएगा। ये देखिए यहाँ पे दोनों को इस तरीके से फंसाना है और आगे की तरफ ऐसे प्रेस कर देना है। ये देखिए इसके अंदर ऐसे चला गया। अब उसके बाद हमें इसे थोड़ा सा पीछे करना है। ये देखिए मैंने थोड़ा सा पीछे करा। अब इसके अंदर क्या है कि इस साइड जहाँ पे ये हमारा कट दे रखा है ना, यहाँ पे एक ये छोटा सा नट लगा हुआ था, तो इस नट को देखिए यहाँ पे डालने की जगह दे रखी है। तो कुछ इस तरीके से ये नट इसके अंदर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे ये चला गया। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो स्प्रिंग है, इस स्प्रिंग को लगाने में काफ़ी सारे लोग गलती कर देते हैं, जिसकी वजह से उनकी Trimmer machine सही से काम नहीं करती। तो यहाँ पे देखिए ये लगेगी कहाँ पे और किसके साथ में लगेगी, ये लगेगी इसके साथ में। देखिए इस प्लास्टिक के अंदर आपको यहाँ पे कट दिखाई दे रहा होगा बीच में, तो ये हमारा इस ये जो बिट है ना मोटर की, इसके बीच में ऐसे फंसता है, ठीक है, ये ऐसे फंसता है। तो हमें देखिए इसी के अंदर इस स्प्रिंग को लगाना होता है। तो इस साइड में देखिए बिल्कुल ध्यान से देखना इस चीज़ को, ये देखिए यहाँ पे होल दे रखा है और यहाँ पे होल दे रखा है, तो इसके बीच में हमें स्प्रिंग को ऐसे फंसाना है। देखिए इस तरीके से हम रखेंगे और इस होल के अंदर ऐसे हम इसे फंसा देंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने फंसा दिया है। एक बार आप देख लो, इस तरीके से आपको स्प्रिंग को लगाना होता है। ये देख लिया आपने। अब उसके बाद यहाँ पे हमें दो फिंगर से इसे इस तरीके से पकड़ना है, ठीक है, इस तरीके से पकड़ के रखना है। और यहाँ पे देखिए इसको हम ऐसे लगाएंगे, ये जैसे मैं आपको बता रहा हूँ देख लो, इस तरीके से हमें रखना है। और यहाँ पे ये जो लॉक है इस लॉक के अंदर हमने डाल दिया और उसके बाद यहाँ पे हम जोर लगा के इसको इस तरीके से ऐसे फंसा देंगे। ये देखिए यहाँ पे ऐसे ये आ गया है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए ये जो हमारा ब्लेड है ये हमारा ऐसे रहेगा, इस तरीके से। आप इसे उल्टा मत कर देना, ये ऐसे नहीं रहेगा, नीचे की तरफ नहीं रहेगा इसका मुंह, ये ऐसे रहेगा, ठीक है, ऊपर की तरफ ऐसे रहेगा, ये चीज़ ध्यान रखनी है। उसके बाद देखिए फ्रेंड ये जो बड़ा वाला ब्लेड है ना इसको लेना है और यहाँ पे देखिए ये जो कट है ये हमारा नीचे की तरफ रहेगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो इस तरीके से हमें ब्लेड को पकड़ना है और यहाँ पे इस तरीके से रखना है। ये देखिए इस तरीके से रखेंगे और उसके बाद जो इसका पेच है उसको हम टाइट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसके दोनों पेच को हमें टाइट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे इसके पेच को टाइट कर देता हूँ दोबारा से। ये देखिए इस तरीके से हमें इसके दोनों पेच को टाइट करना है। ये देखिए दोनों पेच हमारे यहाँ पे बढ़िया तरीके से टाइट कर दिया है। उसके बाद देखिए फ्रेंड ये वाली चीज़ हमारी रह गई है, इसे हम यहाँ पे लगाएंगे। ये देख लो कैसे लगेगा। इसके अंदर देखिए ये छोटा सा लॉक दे रखा है और यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऊपर की तरफ कटिंग है, तो ये ऐसे रहेगा, ठीक है। ये आप ऐसे मत कर देना, ये उल्टा हो जाएगा, ये ऐसे रहेगा, इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे ये जो इसका पेच है इसको हमें टाइट कर देना है। ये देखिए यहाँ पे हम इस तरीके से इसे टाइट कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें अपनी जगह पे बिल्कुल बढ़िया तरीके से आ चुकी है। ये देखिए ये हमने टाइट कर दिया है फ्रेंड। तो यहाँ पे हमारे जो ब्लेड है ये देखिए यहाँ पे आगे पीछे हो रहा है, इससे इस तरीके से आगे पीछे हो रहा है। और यहाँ पे देखिए अब मैं आपको मशीन को चला के दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने मशीन को चला दिया है। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको बाल काट के दिखाता हूँ। तो ये देखिए बिल्कुल बढ़िया तरीके से बाल कट रहे हैं। ये आप देख सकते हो नीचे की तरफ कितने सारे बाल यहाँ पे बड़े आराम से कट रहे हैं। मैं आपको पूरा काट के नहीं दिखाऊंगा फ्रेंड, नहीं तो फिर मेरे हाथ के सारे बाल खत्म हो जाएंगे। इससे आपको आइडिया लग गया होगा कि यहाँ पे अब ये मशीन बिल्कुल बढ़िया तरीके से बाल काट रही है और जो इसकी आवाज़ थी वो भी थोड़ी सी कम हो गई है। अभी इसकी आवाज़ थोड़ी सी और कम होगी। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जब आप सफाई करते हो ना तो उसके बाद यहाँ पे आपको सिलाई मशीन का तेल डालना होता है ब्लेड के साइड में। तो वो अभी मेरे पास है नहीं फिलहाल, तो मैं बाद में डाल लूँगा। बाकी अगर आप अपने Trimmer machine के ब्लेड की सफाई करते हो तो इसके साइड में देखिए ब्लेड फिट करने के बाद तेल आपको ज़रूर डालना है, तो उससे थोड़ी सी जो इसकी साउंड है वो और ज़्यादा कम हो जाएगी। और यहाँ पे बिल्कुल बढ़िया तरीके से अब ये मशीन काम कर रही है। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।